Assalamu alaikum dear student, I am Syeda Rabab Fatima. We are doing unit number 10, tangent to a circle, grade 10th. Today we are going to start exercise 10.1. और हम आज जो एक्सरसाइज स्टार्ट कर रहे हैं उसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो स्टूडेंट हम ऑलरेडी एग्जांपल में भी कर चुके हैं, तो उसको हम जस्ट रिकॉल करेंगे और देखेंगे कि हमने जिस तरीके से ऑल्टरनेट एंगल्स को एग्जाम्पल में थोड़ा सा अंडरस्टैंड किया था, आज उसको थोड़ा प्रॉपरली और देखेंगे जो एग्जाम्पल थी और ये बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन है, उसको हम किस तरीके से एक और मेथड से कर सकते हैं अप्लाई। बेसिकली हम मेथड जो उस पर अप्लाई कर रहे हैं हुआ उसमें भी वही था, लेकिन हमने एज सच रीज़न में उसको मेंशन नहीं किया था, बट आज हम उसको करेंगे रीज़न में भी मेंशन। इसके अलावा हम जो दूसरा क्वेश्चन करेंगे स्टूडेंट, उसमें हम बात करेंगे कंसेंट्रिक circles की। तो वो ऐसे दो circles जिनका सेंटर तो सेम हो लेकिन रेडियस क्या हो डिफरेंट, उन circles को क्या कहते हैं, कंसेंट्रिक circles कहते हैं। प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग के लिए चलते हैं लाइट बोर्ड की तरफ। यह स्टूडेंट Exercise 10.1 हमने आज कर दी है स्टार्ट, और इसके जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसको देखिए, इसको ऑलरेडी प्रूव करके रखा है। रीज़न क्या है, क्योंकि आप स्टेटमेंट जब पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी कि इसको हम ऑलरेडी अंडरस्टैंड कर चुके हैं, लेकिन आज सिर्फ एक छोटी सी चीज़ को हमने एडिशनली अपने प्रूफ में भी ऐड किया है, वो मैं आपको शो कर दूंगी। Prove that tangent down at the ends of a diameter in a given circle must be parallel. Almost statement हमारी वही है जो कि हमने एग्जाम्पल में पढ़ी थी, बट उसमें थोड़ा सा ये चेंजिंग है कि वहाँ पे था कि शो that कि जो हम टेंजेंट्स ले रहे हैं वो आपस में पैरेलल हैं, और यहाँ पर मेंशन है कि अगर हम कोई circle लेते हैं उस circle पे हम एक डायमीटर ड्रॉ करते हैं, उस डायमीटर के एंड पॉइंट्स पे दो टेंजेंट्स ड्रॉ करते हैं, तो वो हमेशा मस्ट बी पैरेलल, कि कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि वो पैरेलल ना हो। तो मतलब ये हमें कंफर्म बात पता चल चुकी है कि हम अगर लेते हैं डायमीटर उसके एंड पॉइंट्स पर दो टेंजेंट्स ड्रॉ करते हैं स्टूडेंट, तो वो हमेशा क्या होंगे, पैरेलल होंगे। अब मैंने क्या किया है, जैसा हमने एग्जांपल में किया था उसके अकॉर्डिंगली फिगर को थोड़ा सा सिर्फ चेंज किया है। चेंज आ, क्या मतलब, पहले हमने डायमीटर इस तरह लिया था हॉरिजॉन्टली, अब मैंने डायमीटर वर्टिकली ले लिया, जिससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि डायमीटर की डेफिनेशन हमें ये बताती है कि डायमीटर हमारे पास एक स्पेशल काइंड ऑफ कॉर्ड है, बेसिकली ऐसी लाइन सेगमेंट है जो टू पॉइंट्स पे सरकमफेरेंस के डिफरेंट करेगी टच और पास करेगी सेंटर में से, तो हमारी डेफिनेशन फुलफिल हो रही है इस तरीके से। और हम चाहें तो जो हमने एग्जांपल में फिगर बनाई थी और जो मैंने अभी बनाई है, इसके अलावा भी जो डायमीटर हो, जस्ट लाइक मैं इस तरीके से डायमीटर ड्रॉ कर दूँ जो सेंटर में से पास करे, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अभी फिगर चेंज करने का सिर्फ और सिर्फ रीज़न यही था ताकि आपकी मैं अंडरस्टैंडिंग क्लियर कर सकूँ। अगर आप वो फिगर बनाइए, आप ये फिगर बनाइए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
ओके, ये मैंने डायमीटर ले लिया, ए बी मैंने पी और क्यू उस पर ले लिए दो टेंजेंट्स। मैंने यहाँ पे नेम भी चेंज कर दिए हैं, क्योंकि सिर्फ नेम चेंज करके ये दिखाना चाह रही हूँ कि इन चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता, थोड़े से चेंजिंग को भी आपको अप्लाई करना आना चाहिए किसी भी कॉन्सेप्ट के ऊपर अगर वो क्लियर है तो। तो गिवन में हमारे पास क्या एक circle है जिसका सेंटर ओ है, ए बी डायामीटर है, पी क्यू और आर एस क्या है स्टूडेंट हमारे पास टेंजेंट्स हैं। किन पॉइंट्स पे, point A and point B. A point पे जो है वो पी क्यू टेंजेंट है, बी पॉइंट पे जो है वो आर एस टेंजेंट है। टेंजेंट क्या है? टेंजेंट ऐसी लाइन होती है जो कि circle को सिर्फ एक पॉइंट पे टच करके गुजरती है। प्रूफ क्या करना है, हमने यही प्रूफ करना है कि दोनों टेंजेंट जैसे कि हमने एग्जाम्पल में किया था आपस में क्या है, पैरेलल हैं। तो स्टूडेंट अब देखिएगा कि हम किस तरीके से इसको प्रूव कर रहे हैं। अब बिल्कुल हमने स्टार्ट वैसे लिया जिस तरह उसमें लिया था कि हमने बता दिया कि ए बी डायमीटर है जिसका सेंटर क्या है, ओ है। ओ ए और ओ बी स्टूडेंट क्या है हमारे पास, radii of the same circle. ये स्टूडेंट यहाँ पे ओ ए भी रिप्रेजेंट कर रहा है रेडियस को और ओ भी रिप्रेजेंट कर रहा है रेडियस को। एक circle में जितने मर्जी हम रेडियस ड्रॉ करें कभी भी वो डिफरेंट नहीं होते। तो इसी कॉन्सेप्ट को ही हमने लेकर चले और यहाँ पे इस चीज़ को कर दिया है मेंशन। अब देखें जैसे कि हमने वहाँ पे भी डिस्कशन की थी, P Q is a tangent to a circle at point A. तो जो ओ ए है स्टूडेंट, जो कि मैं रेडियस आपको कहा है कि हमारे circle का रेडियस है, वो है इस पी क्यू लाइन के ऊपर perpendicular by the theorem of one. हमने जब वन फर्स्ट थ्योरम किया था स्टूडेंट, उसमें हमने स्टेटमेंट में पढ़ लिया था कि जो टेंजेंट है वो रेडियस के साथ क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। तो परपेंडिकुलर होने का क्या मतलब है कि एंगल होगा 90 डिग्री। अब ओ ए है पी क्यू के परपेंडिकुलर, तो अगर ये इतना परपेंडिकुलर है तो मैं ओ ए को एक्सटेंड कर दूं, इतनी बड़ी लाइन सेगमेंट बना दूं, तब भी वो एंगल पे फ़र्क नहीं पड़ता। हमें पता है एंगल्स पे सिर्फ और सिर्फ तब फ़र्क पड़ेगा जब वो मूव करेगी लाइन सर्कुलर फॉर्म में। तो क्योंकि वो बिल्कुल सीधी है जैसे वो उसकी थी डायरेक्शन, उसने मूव नहीं किया, बस हमने उसको क्या किया, एक्सटेंड कर दिया है। तो ए बी भी होगा परपेंडिकुलर पी क्यू पे। तो अगर हम ये लिख सकते हैं तो हम ये भी लिख सकते हैं। और स्टूडेंट देखें यहाँ पे मैंने एंगल्स बेसिकली यहाँ पर क्यों राइट कर दी हैं यहाँ पे, ताकि आपको क्लियर हो सके कि हम पैरेलल लाइंस में जो पढ़ते हुए आ रहे हैं कुछ एंगल्स को जिनमें हमारे वर्टिकल ऑपोजिट एंगल्स होते हैं और ऑल्टरनेट एंगल्स होते हैं, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स होते हैं, कई इन एंगल्स को हम पढ़ के पढ़ चुके हैं नाइन्थ क्लास में भी। तो उनमें से किसी एक को यहाँ पे अप्लाई करना है, इसलिए मैंने यहाँ पे फिगर में अल्फ़ा और बीटा दो एंगल्स लिख दिए हैं। अब देखते हैं कि हम वो किस अप्रोच में उसको लेकर चल रहे हैं। अब क्योंकि ए बी परपेंडिकुलर है पी क्यू पे, तो परपेंडिकुलर का मतलब मैंने पहले ही बता दिया है कि एंगल बन रहा है 90। इसका मतलब है ये ए बी जो है हमारे पास इस पी क्यू के साथ 90 डिग्री एंगल बना रही है, तो हमने इस एंगल को नाम दे दिया है अल्फ़ा। इसका मतलब है कि अल्फ़ा का जो एंगल होगा वो क्या होगा, 90 डिग्री होगा। इसको हमने कह दिया इक्वेशन नंबर वन। सिमिलरली जैसे हमने ऊपर डिस्कशन पी क्यू के साथ की है, हमने की आर एस के साथ discussion is a tangent to the circle at point B. अब ओ बी इस पे परपेंडिकुलर होगा हमारे फर्स्ट थ्योरम के स्टेटमेंट के अकॉर्डिंगली। अब अगर ओ बी इसके साथ परपेंडिकुलर है तो ऑब्वियसली हम पूरी ले लेंगे, हमारे पास जो ए बी है वो भी परपेंडिकुलर होगा आर एस के साथ। तो ओ बी परपेंडिकुलर है आर एस के साथ, तो इसी तरीके से ए बी भी परपेंडिकुलर है आर एस के साथ स्टूडेंट। तो जैसे ही हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया कि ओ बी फिर ए बी परपेंडिकुलर है, तो अब हमने यहाँ पर बीटा एंगल मेंशन किया है जो कि शो करेगा angle between A B and the R S. तो इन दोनों के दरमियान जो एंगल बन रहा है वो बीटा है, जो कि क्या है 90 डिग्री। 90 डिग्री इसलिए है क्योंकि ये आपस में परपेंडिकुलर हैं। अब स्टूडेंट यहाँ पर देखें इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू को यूज़ करते हुए हम देख सकते हैं ये भी 90 और ये भी 90 है, इसका मतलब है दोनों क्या हैं, इक्वल हैं। Measure angle alpha equals to measure angle beta. तो हमारे पास इक्वेशन नंबर वन और टू को यूज़ करते हुए हमने कह दिया कि दोनों आपस में क्या हैं, इक्वल हैं। अब उस बात की तरफ चलते हैं जिसके लिए मैंने कहा कि मैंने अल्फ़ा बीटा को यहाँ पे मेंशन किया है। अब स्टूडेंट देखें हमारे पास पैरेलल लाइंस हैं, let's suppose like this. Parallel lines में मैं एक ट्रांसवर्सल ड्रॉ कर देती हूँ, ऐसी लाइन। अब पैरेलल हमें पता है जो आपस में इंटरसेक्ट नहीं करेंगी, एक ऐसी लाइन जो कि ये जो टू हमारे पास लाइंस हैं जो कि पैरेलल हैं उनको इंटरसेक्ट करे इस तरीके से इन पॉइंट्स पे, डिफरेंट पॉइंट्स पे, तो हम उसे क्या कहते हैं, वो है ट्रांसवर्सल। अब इस ट्रांसवर्सल की वजह से हमारे पास कई एंगल्स आते हैं। तो अब देखें स्टूडेंट, जो कि जैसे कि मैं यहाँ पर भी शो करवाना चाह रही हूँ, एक एंगल ये ले रही हूँ और एक एंगल मैं ले रही हूँ ये। मैंने जैसे कि आपको स्टार्ट में कहा था कई हमारे हम एंगल्स पढ़ के आ चुके हैं पैरेलल लाइंस के साथ। तो अब मैं जिसको रिकॉल करवाने लगी हूँ वो ऑल्टरनेट एंगल है। तो ये हमारे एक्सटीरियर एंगल होते हैं और जो इन दो पैरेलल लाइन के अंदर होते हैं उन्हें हम कहते हैं इंटीरियर एंगल्स। तो इन दो लाइंस के दरमियान में देखें ये हमारे पास क्या आ रहे हैं, इंटीरियर एंगल्स हैं। तो अगर ये इंटीरियर एंगल्स हैं, हमें पता है कि पैरेलल लाइंस में जो इंटीरियर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स होते हैं वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। अब ऑल्टरनेट का क्या मतलब है कि एक उसके बाद दूसरा इंटीरियर एंगल उसको छोड़ के हम अगले को लेते हैं, मतलब इस तरीके से हम शो करते हैं कि ये जो दो एंगल्स हैं आपस में क्या हैं, इक्वल हैं, और इनका नाम क्या है, ऑल्टरनेट, ऑल्टरनेट एंगल्स। अब इसी को मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। अब मैंने कहा पैरेलल लाइंस होंगी तो हमारे पास इस तरीके से ऑल्टरनेट एंगल्स आएंगे। तो अब इस कॉन्सेप्ट को मैं किस तरीके से लेकर चल रही हूँ कि अगर मैं ये शो कर दूँ कि मेरे पास इस तरह से जो दो एंगल्स हैं जो कि बन, जो कि हैं बेसिकली ऑल्टरनेट, वो इक्वल हैं। तो अगर इक्वल हैं तो लाइंस भी क्या होंगी, पैरेलल होंगी। फिर समझिएगा स्टूडेंट, पहले हमने बात की पैरेलल लाइंस में ऑल्टरनेट एंगल इक्वल होते हैं, लेकिन अब मैं इस थ्योरम में इस पैरेलल लाइन के कॉन्सेप्ट को कैसे यूज़ कर रही हूँ कि अगर हमारे पास ऑल्टरनेट एंगल्स इक्वल हैं, इसका मतलब है कि वो जो दो लाइंस के साथ इंटरलिंक्ड हैं बेसिकली ये लाइन सेगमेंट, वो क्या है, आपस में पैरेलल हैं। सिर्फ इस बात को मैंने यहाँ पर यूज़ किया है और इन दोनों को शो कर दिया है कि पैरेलल हैं। P Q and R S are parallel because if alternate angles are equal in measure then lines are parallel. That's it student. ये छोटा सा पॉइंट था जो कि हमने, अ, यहाँ पे अब मैंने अल्फ़ा बीटा राइट करके आपको क्लियर कर दिया, शो कर दिया है। आप चाहें तो अब जो हमने एग्जांपल की थी उसमें भी सेम चीज़ को अप्लाई करके आप इसको उस तरीके से भी कर सकते हैं प्रूव। इस तरीके से भी आपको करके दिखाने का सिर्फ मकसद ये है कि आपके पास एक या दो मेथड्स आ जाएं किसी चीज़ को भी प्रूव करने के लिए। ऑब्वियसली वहाँ पर भी हमने ऑल्टरनेट, अ, ये जो हमारे पास एंगल्स हैं उसके कॉन्सेप्ट को माइंड में लेकर चले थे, बट एज सच हमने वहाँ पे मेंशन नहीं किया था रीज़न में, लेकिन यहाँ पे हमने रीज़न में भी मेंशन कर दिया है ताकि कोई कन्फ्यूजन हो तो वो हो जाए क्लियर। तो उसका मतलब ये है कि आप चाहें तो उस एग्जाम्पल को भी इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, it's totally up to you. अब आप वैसे करें या आप ऐसे करें, ये है बिल्कुल ठीक मेथड। I hope कि जिस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व किया है आपको समझ आ गया होगा। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। ये स्टूडेंट, अब हम करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व। तो सबसे पहले इसके स्टेटमेंट को अंडरस्टैंड करते हैं और फिर इस फिगर को भी करते हैं understand. The diameters of two concentric circles. So the important thing is concentric circles. What are concentric circles basically? तो स्टूडेंट हमेशा याद रखें, दो ऐसे circles जिनमें एक circle के अंदर एक और circle हो, उन दो circles को हम क्या कहते हैं, वो आपस में क्या हैं, कंसेंट्रिक circles हैं। और उनमें गिवन क्या है, उनके डायमीटर्स बेसिकली हमें गिवन है 10 सेंटीमीटर एंड 5 सेंटीमीटर रिस्पेक्टिवली। ऑब्वियसली जो हमारे पास बिगर circle है उसका डायमीटर बड़ा होगा और जो हमारे पास स्मॉलर circle है उसका डायमीटर क्या होगा, छोटा होगा। 10 सेंटीमीटर एंड 5 सेंटीमीटर। तो 10 सेंटीमीटर इस circle का है और 5 सेंटीमीटर है इस circle का। Look for the length of any chord. This is the thing that we have to find in this question. हमने एक ऐसी कॉर्ड की लेंथ फाइंड करनी है, length of any chord of the outer circle, outer circle which touches the inner one. अब देखें स्टूडेंट, यहाँ पे इस चीज़ को समझने की कोशिश करें, कंसेंट्रिक circles हमें, अ, पॉइंट क्लियर हो चुका है। अब जो दूसरी बात है, उन्होंने कहा है कि हमने एक ऐसी कॉर्ड की लेंथ फाइंड करनी है आउटर circle के अकॉर्डिंगली, मतलब हम एक कॉर्ड ड्रॉ करेंगे आउटर circle पे। कॉर्ड क्या है हमारे पास, एक ऐसी लाइन सेगमेंट है जो कि circle के सरकमफेरेंस को टू डिफरेंट पॉइंट्स पे आपस में टच करके बने। ओके, तो हमारे पास ए बी क्या आ गई कॉर्ड आउटर circle में, लेकिन उसके अलावा हमें कुछ और भी गिवन है।
Circle which touches the inner one, जो कि हमारा जो अंदर एक और circle है उसको क्या करनी चाहिए, टच करनी चाहिए। अब यहाँ ये वर्ड देखें, टच का यूज़ किया है उन्होंने, कट का यूज़ नहीं किया। टच का यूज़ किया तो इसका मतलब है कि हम यहाँ पर किस कॉन्सेप्ट को यूज़ कर सकेंगे, हम यूज़ कर सकेंगे टेंजेंट वाले कॉन्सेप्ट को। हमें पता है एक circle को अगर एक लाइन या एक लाइन सेगमेंट की हम बात करें टच करके गुजरे तो वो क्या होती है, उससे हम कहते हैं टेंजेंट। तो बेसिकली ये एक ए बी जो हमारे आउटर circle के लिए कॉर्ड है वही सेम कॉर्ड बेसिकली हमारे इनर circle के लिए बिहेव करेगी टेंजेंट की तरह। क्योंकि टेंजेंट की तरह बिहेव करेगी तो हम जो अपने थ्योरम्स के कॉन्सेप्ट है वो भी कर सकते हैं इस पर अप्लाई। अब हमें क्योंकि फाइंड करनी है ए बी की लेंथ और हमें इस फिगर में नजर आ, अब देखिए स्टूडेंट माइंड में आता है कि फाइव और टू पॉइंट फाइव क्यों लिखा हुआ है, तो बेसिकली भी मैं आपको फाइंड करके दिखाती हूँ कि ये हमारे पास क्या है, रेडियस की वैल्यूज़ है। हमें पता है कि diameter D equals to two R होता है, मतलब कि डायमीटर की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम रेडियस को डबल कर देते हैं, या हम अगर इससे देखें आर की वैल्यू क्या आ जाएगी डी बाई टू। तो इसका मतलब है जो हमारे पास डायमीटर की वैल्यू उसको अगर मैं डिवाइड कर दूंगी टू से तो मेरे पास कौन सी वैल्यू आ जाएगी स्टूडेंट, मेरे पास आ जाएगी रेडियस की वैल्यू। तो इसी कॉन्सेप्ट को हम यूज़ करके यहाँ पे रेडियस फाइंड कर लेंगे दोनों circles के। दोनों circles के जैसे हम रेडियस स्टूडेंट फाइंड कर लेंगे उसके बाद हमें क्या करना है, हमें नज़र आ रही है कॉर्ड जो कि टच करके गुजर रही है सी पॉइंट पे हमारे इनर circle को। तो स्टूडेंट देखें ओ, ओ सेंटर है हमारा और उसके बाद मैंने क्या किया है, और ओ बी जो है रिप्रेजेंट कर रहा है रेडियस के किसके, इस हमारे आउटर circle के रेडियस को जो कि है फाइव सेंटीमीटर, और हमारा ओ सी रिप्रेजेंट कर रहा है हमारे इनर circle के रेडियस को। इसका मतलब है ओ बी क्या है स्टूडेंट, हमारा रेडियस है आउटर circle का, और हमारे पास ओ सी जो है वो रेडियस है इनर circle का। ओके, अब देखें दोनों ही हैं रेडियस। अब यहाँ से हमने देखा कि एक रेडियस है और हमने कॉर्ड इस तरीके से कर दी है ड्रॉ। अब जैसे ही इस कॉर्ड ने इस पॉइंट पर टच किया तो हमें नज़र आ रहा है कि हमें एक ट्रायंगल नज़र आ रहा है स्टूडेंट यहाँ बनता हुआ। इस ट्रायंगल को ही बेसिकली हम यहाँ पर करने लगे हैं यूज़ अपनी कॉर्ड के लेंथ को फाइंड करने के लिए। अब स्टूडेंट हम इस ट्रायंगल को किस तरह यूज़ कर रहे हैं, अब देखेंगे जो ओ सी है ये है इस कॉर्ड पे हमें नज़र आ रहा है कि जो ओ सी है बेसिकली टच कर रही है इस कॉर्ड को, और हम मैंने कहा है कि ये ए बी बिहेव करेगी टेंजेंट की तरह इनर circle के लिए। तो ए बी जो हमें नज़र आ रहा है इनर circle के लिए टेंजेंट है, तो वो टेंजेंट किस पॉइंट से होकर गुजर रहा है, इनर circle के सी पॉइंट से। अगर सी पॉइंट से होते हुए गुजर रहा है और हम सी पॉइंट से ही हमने देखा कि हमारा रेडियस है सेंटर से हमारे पास सी तक डिस्टेंस है जो कि रेडियस को शो कर रहा है, हम रेडियल सेगमेंट कहते हैं। तो हमें पता है टेंजेंट पे जो रेडियस होता है वो क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। ये हम थ्योरम में ऑलरेडी अंडरस्टैंड करते हुए, प्रूव करते हुए स्टूडेंट आ रहे हैं। इसका मतलब है O C is perpendicular over A B.
क्योंकि ओ सी ए बी पे परपेंडिकुलर है, इसका मतलब है कि ओ सी ए बी के साथ क्या एंगल बना रहा है, ओ सी बना रहा है एंगल 90 डिग्री का। इट मीन्स कि अगर मैं इस तरीके से यहाँ पे इस ट्रायंगल को मेंशन करूँ, कुछ ये आ जाएगा, यहाँ पे आ गया बी, यहाँ पे आ गया ओ, यहाँ पे आ गया सी। अब ये क्या है, ओ सी, और ये ऑब्वियसली हमारे पास ये पूरा ही है। मैं इसको इस तरह अगर एक्सटेंड करके आपको दिखाऊं, ये पॉइंट ए आ रहा है, लेकिन हम सिर्फ इस ट्रायंगल को लेकर चल रहे हैं। तो ओ सी ए बी के साथ एंगल क्या बना रहा है स्टूडेंट, बना रहा है 90 डिग्री। 90 डिग्री बना रहा है तो हमारे पास ये क्या आ गया है, ये हमारे पास आ गया है राइट ट्रायंगल। राइट ट्रायंगल में जिसमें हमारे पास परपेंडिकुलर की वैल्यू एक्स है, बेस की वैल्यू 2.5 है और हमारे हाइपोटेन्यूज की वैल्यू क्या है 5 centimetre and this is 2.5 centimetre. इस तरीके से हमारे पास एक राइट ट्रायंगल आ गया है। हमें पता है राइट ट्रायंगल में हम अगर हमें दो साइड्स नोन हो और थर्ड साइड हमें फाइंड करनी हो तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं पाइथागोरस थ्योरम को। तो पाइथागोरस थ्योरम को यहाँ पे अप्लाई करते हुए मैं फाइंड कर लूँगी एक्स की वैल्यू। तो जैसे ही मैं एक्स की वैल्यू फाइंड कर लूँगी स्टूडेंट, हमें पता है ये भी एक्स और ये भी एक्स है, तो इसको टू एक्स बेसिकली हमें वैल्यू दे देगा ए बी की, और यही हमने करनी है फाइंड। तो हमने देख लिया कि इस क्वेश्चन को हम किस तरीके से करेंगे सॉल्व। तो अब इसका सोल्यूशन को करते हैं स्टार्ट। अब यहाँ पे मैं मेंशन कर दूंगी कि हमारे पास क्या है, let A B be the any chord, और ये कॉर्ड किस पे है, any chord of the outer circle. Outer circle के अकॉर्डिंगली हमारे पास ये आ गई कॉर्ड जो कि टच कर रही है, टचेस द इनर circle, जो कि इनर circle को टच कर रही है किस पॉइंट पे। अब वो पॉइंट क्या है स्टूडेंट हमारे पास है, touches the inner circle at point C. ये हमने यहाँ पर कर दिया है मेंशन। अब उसके बाद हम इनकी लाइंस को करने लगे हैं फाइंड, किस तरीके से डायमीटर हमें गिवन था और हमने फाइंड की है रेडियस की वैल्यूज़ को। तो मैं यहाँ पर मेंशन कर दूंगी radius of outer circle. Outer circle का रेडियस क्या आ जाएगा, डायमीटर अपॉन हमारे पास आ जाएगा 2। सो वो होगा क्या, मेजर ओ बी आ जाएगा। और ये हम फाइंड कैसे करेंगे, हम डायमीटर को डिवाइड कर देंगे किसके साथ, 2 के साथ। ये आगे हमारे पास 5 सेंटीमीटर। उसके बाद रेडियस ऑफ आउटर circle है, उसके बाद radius of inner circle, Radius of inner circle. अब रेडियस ऑफ इनर circle हमारे पास क्या आ जाएगा, मेजर ओ सी, और ये हम कैसे फाइंड करेंगे, 5 centimetre upon 2 which is 2.5 centimetres. अब हमारे पास आ गई है, यहाँ पर वैल्यू आ गई है किसकी, मेजर ओ बी की, और यहाँ पर हमारे पास वैल्यू आ गई है स्टूडेंट मेजर ओ सी की, जो क्या है 2.5 सेंटीमीटर्स। एक ये आ चुकी है और दूसरी आ चुकी है कुछ इस तरीके से। अब स्टूडेंट हम क्या करने जा रहे हैं, अब हम इस ट्रायंगल को करने जा रहे हैं यूज़ और इस पर अप्लाई करेंगे पाइथागोरस थ्योरम को और कर लेंगे इसकी वैल्यू को फाइंड। अब देखें, अ, हम, हम किस ट्रायंगल को लेकर चल रहे हैं, in, in right triangle O C B. अब स्टूडेंट हमने राइट ट्रायंगल यहाँ पे क्यों मेंशन किया है, हमें पता है थ्योरम 1 के अकॉर्डिंगली टेंजेंट को हम रेडियस के साथ कहें या रेडियस को टेंजेंट के साथ कहें, दोनों ही आपस में क्या है, परपेंडिकुलर हैं। So in right triangle O C B, अब हमें पता है हमारे पास एंगल कहाँ पर 90 डिग्री बन रहा है, 90 डिग्री बन रहा है हमारे पास सी वर्टेक्स पे, तो हमें पता है यहाँ पे मेजर एंगल एट सी, या हम यहाँ पर वर्टेक्स पे, अ, मेंशन कर देते हैं B C O. B C O में हमारे पास जो एंगल आ रहा है वो क्या आ रहा है, 90 डिग्री आ रहा है स्टूडेंट्स। अब देखें बी सी ओ पे हमारा, हमने बेसिकली रखा है सी को दरमियान में, यो वो शो कर रहा है कि हमारे पास 90 डिग्री बन रहा है सी वर्टेक्स पे। अब ये हमने क्यों मेंशन किया है, ताकि हमें पता हो कि हमारा हाइपोटेन्यूज इस राइट ट्रायंगल के अकॉर्डिंगली क्या है और बेस क्या है, परपेंडिकुलर क्या है। तो हम देख सकते हैं कि ये हाइपोटेन्यूज है, ये हमारे पास बेस है और ये क्या है स्टूडेंट हमारे पास परपेंडिकुलर है। तो अब हम इसी को करेंगे यूज़ और, अ, अप्लाई कर देंगे पाइथागोरस थ्योरम को बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। थ्योरम। अब उसके अकॉर्डिंगली हमारे पास हमें पता है कि hypotenuse square O B square equals to hypotenuse square किसके आ जाएगा हमारे पास, मेजर ओ बी हमारे पास आ जाएगा इक्वल्स टू, अब परपेंडिकुलर स्क्वायर पहले लिख लें या पहले बेस स्क्वायर लिख लें या बेस स्क्वायर पहले लिख लें, पहले परपेंडिकुलर लिख लें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो measure B C square B C square plus measure O C square.
अब यहाँ पे इनकी वैल्यूज़ को हम कर देंगे पुट। ओ बी क्या है स्टूडेंट हमारे पास, ओ बी की वैल्यू है 5 सेंटीमीटर्स और बी सी की स्टूडेंट वैल्यू क्या है, बी सी हमारे पास एक्स है जो कि हमने करना है फाइंड, और यहाँ से ओ सी की वैल्यू आ गई 2.5 सेंटीमीटर्स। अब हम यहाँ पे इनका स्क्वायर को मेंशन कर देंगे। हमें पता है 5 का स्क्वायर क्या होता है 25, और सेंटीमीटर पे भी होगा तो ये आ जाएगा हमारे पास 25 सेंटीमीटर स्क्वायर, और यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे मैं मेंशन कर दूँगी, अ, 2.5 का स्क्वायर को 6.25 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हमें पता है कि जब भी हमने, अ, कोई इक्वेशन सॉल्व करते हुए एक अननोन वैल्यू करनी हो फाइंड, तो हम उसको एक साइड पर रखते हैं, बाकी सारी टर्म्स दूसरी तरफ ले जाते हैं। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी, इसकी प्लस और वहाँ जाके हो जाएगा minus, so it becomes 25 centimetre square minus 6.25 centimetre square. अब क्या करेंगे, 25 में से 6.25 कम कर देंगे सब्ट्रैक्ट, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 18.75 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हमें ऑब्वियसली स्क्वायर वैल्यू नहीं चाहिए, हमें चाहिए इसकी वैल्यू सिर्फ एक्स की, तो हम क्या करेंगे दोनों साइड पर ले लेंगे, हम स्क्वायर रूट ले लेंगे और स्क्वायर रूट से क्या होगा, इस एक्स स्क्वायर का स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और इसकी हम वैल्यू को कर लेंगे यूज़। तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा 18.75 सेंटीमीटर स्क्वायर, ये से कैंसिल आउट हो जाएगा और ये हमारे पास क्या आ जाएगी स्टूडेंट 18.75। अब देखिए इसका कैंसिल आउट होकर ये सेंटीमीटर हमारा आ गया बाहर। अब देखिए हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई है स्टूडेंट, इसको हम अभी एज इट इज़ ही रख रहे हैं और उसकी डायरेक्ट वैल्यू यूज़ कर लेंगे अपनी कॉर्ड को फाइंड करते हुए और उसको कैलकुलेट कर लेंगे कैलकुलेटर की मदद से। तो अब हम आते हैं उसकी तरफ जिसको हमने करना था, हमें लेंथ ऑफ कॉर्ड फाइंड करनी थी स्टूडेंट। अब मैं यहाँ पर फाइंड करने लगी हूँ लेंथ ऑफ कॉर्ड। तो लेंथ ऑफ कॉर्ड क्या है हमारे पास, मेजर ए बी हमें करनी है फाइंड, जो कि इक्वल है टू एक्स के। तो यहाँ पे हम 2 को मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स के साथ, जो कि है अंडर रूट 18.75 सेंटीमीटर्स। अब यहाँ पे हम इसका कर देंगे आंसर राइट, और ये बेसिकली हमारे पास क्या आ जाएगा, मेजर ए बी का आंसर। This is 8.66 centimetres. तो हम इसको अगर कर दें राउंड ऑफ तो हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली वैल्यू आ जाएगी 8.7 सेंटीमीटर। और यही स्टूडेंट हमने इस क्वेश्चन में करना था फाइंड, जो कि हमारे पास लेंथ थी, किसकी लेंथ ऑफ कॉर्ड हमने फाइंड करनी स्टूडेंट, जो कि हम कर चुके हैं फाइंड। तो I hope कि जिस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर 1 को अंडरस्टैंड किया है और, अ, मैंने वहाँ पे डिफरेंट डायमीटर चेंज किया था अपने एग्जाम्पल में जिस तरह हमने किया था उसके लिहाज से, तो वो भी आपको समझ में आ गया, और जो हमने क्वेश्चन नंबर 2 किया है वो भी आपको हो चुका है क्लियर। सो कंसेंट्रिक circles का कंसेप्ट आपको बहुत इंपॉर्टेंट था इस क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करने के लिए। और यहाँ पर हमें गिवन नहीं था कि यहाँ पे ये टेंजेंट है ए बी इनर circle के अकॉर्डिंगली। ये हमने खुद देखा किस वर्ड के थ्रू, द वर्ड टचेस के थ्रू। That's it student. Yes student, आज जो हमने क्वेश्चंस किए आई होप आपको क्लियर हो चुके होंगे। See you in the next lecture. अल्लाह हाफिज़।